खबरों की दुनिया से जुड़े रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। अगर आप भी देना चाहते हैं कोई खबर या जानकारी तो इन नंबरों पर करें संपर्क। देश में कोरोना वायरस की दूसरी लहर का असर पूरी तरह खत्म भी नहीं हुआ है। इस बीच एक और वायरस ने अपने पैर फैलाना शुरू कर दिए हैं। केरल में हाल ही में निपाह वायरस का मामला सामने आया था। अब तमिलनाडु में भी एक केस सामने आया है। कोयंबटूर के डीएम के मुताबिक निपाह वायरस का एक केस मिला है। सभी तरह की सावधानियां बरती जा रही हैं। अब तेज बुखार के साथ जो भी सरकारी अस्पताल आ रहा है, उसकी सही तरीके से जांच की जाएगी। इस निपाह वायरस ने तब हर किसी को हैरान कर दिया जब रविवार को केरल में एक 12 साल के बच्चे की इसकी वजह से मौत हो गई। केरल के कोझिकोडे में 12 साल के बच्चे का प्राइवेट अस्पताल में इलाज चल रहा था, लेकिन उसने दम तोड़ दिया। केरल के लिए ये चिंता का विषय इसलिए भी है क्योंकि यहाँ कोरोना की ताज़ा लहर ने हालात बिगाड़ दिए हैं। देश में जितने भी केस आ रहे हैं, उसमें से सत्तर फीसदी करीब केरल से ही आ रहे हैं। अकेले केरल में ही दो लाख के करीब कोरोना के एक्टिव केस हैं। आपको बता दें कि निपाह वायरस सबसे पहले उन्नीस सौ अट्ठानवे में मलेशिया में पाया गया था। भारत के पश्चिम बंगाल में 2001 में इसके कई मामले सामने आए थे। ये भी कोरोना वायरस की तरह ही खतरनाक है। हालांकि ये हवा से नहीं फैलता है। निपाह वायरस जानवर से मनुष्यों में फैलता है। इसका भी मूल कारण चमगादड़ ही होता है। लेकिन ताज़ा माहौल में किसी मनुष्य से मनुष्य में भी वायरस फैलने का डर बताया जा रहा है। इसके अलावा सुअरों से भी निपाह वायरस फैलने का डर है। इस वायरस के लक्षण में तेज बुखार होना है, जो दो हफ्ते तक रहता है और शरीर को नुकसान पहुंचाता है। चिंता की बात यह है कि इस वायरस के कारण किसी भी व्यक्ति के दिमाग पर बुरा असर पड़ता है, जो मौत की तरफ भी ले जाता है।
सब्सक्राइब करें ABNEWSINDIA के यूट्यूब चैनल को, क्योंकि हम रखते हैं आपको हर पल अपडेट।